नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। मैं रंजीत पांडे आप सभी का welcome करता हूं। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही खास है क्योंकि आज के इस वीडियो में एक ही वीडियो में 250 प्लस साइंस के क्वेश्चंस हैं। अगर आपने ये 250 प्रश्न साइंस के पढ़ लिए तो इनसे बाहर प्रश्न किसी भी एग्जाम में आपके नहीं जाएंगे, ये गारंटी है। साइंस के ये प्रश्न रिपीटेडली पूछे जाते हैं और ये सेंट्रल के चाहे स्टेट के हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो अपने हर ग्रुप में इसको शेयर करिए। क्वेश्चंस को लेकर कुछ भी अगर पूछना चाहते हैं, बताना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट ज़रूर करें। वीडियो अंत तक देखिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करिए। अच्छा लगे तो लाइक भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा आपके सामने, साइकिल चलाने वाला मोड़ लेते समय क्यों झुकता है? तो वह झुकता है ताकि गुरुत्व केंद्र आधार के अंदर बना रहे और यह उसे गिरने से बचाएगा। तेल की बूंद पानी पर क्यों फैल जाती है? तो जल का पृष्ठ तनाव अधिक होता है इसलिए। वृत्ताकार पथ के चारों ओर पिंड की गति किसका उदाहरण है? तो समान वेग परिवर्ती त्वरण का उदाहरण है। पहाड़ों पर जल कम तापमान पर क्यों उबलने लगता है? तो पहाड़ों पर वायुदाब कम होता है इसीलिए। रॉकेट किस सिद्धांत पर काम करता है? तो न्यूटन के तीसरे नियम के सिद्धांत पर काम करता है। वायुमंडल में बादल क्यों तैरते हैं? तो अल्प घनत्व के कारण से तैरते हैं। लोलक की कालावधि किस पर निर्भर करती है? तो लंबाई पर निर्भर करती है। पिंड का भार कहां पर शून्य नहीं होगा? तो पृथ्वी के केंद्र पर शून्य नहीं होगा। किसी पिंड का वजन किसके केंद्र से प्रतिक्रिया करता है? तो गुरुत्वाकर्षण के केंद्र से प्रतिक्रिया करता है। बादल किस कारण वायुमंडल में तैरते हैं? तो निम्न घनत्व के कारण से तैरते हैं। ऊंचाई बढ़ने से वायुमंडलीय दाब पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो वायुमंडलीय दाब घटता है ऊंचाई बढ़ने पर। पहाड़ों पर चढ़ने वाला व्यक्ति आगे झुकता है क्यों? तो स्थिरता बढ़ाए रखने के लिए। वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत क्या है? तो अपकेंद्रण के सिद्धांत पर काम करती है। किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ेगा? तो जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही हो। जल का वाष्प में परिवर्तन क्या कहलाता है? तो ये भौतिक परिवर्तन है। हवाई जहाज से यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है क्यों? तो वायु दाब में कमी आने के कारण। कार्य का मात्रा क्या होता है? तो जूल होता है। द्रव की बूंद की आकृति गोलाकार होने का कारण क्या है? तो पृष्ठ तनाव है। वर्षा की बूंदें गोलाकार क्यों होती हैं? तो सतही तनाव के कारण। प्रेशर कुकर में खाना जल्दी क्यों बनता है? तो पानी का क्वथनांक बढ़ जाता है इसीलिए। बारिश की बूंदें किसके कारण गोल होती हैं? तो पृष्ठ तनाव के कारण। धातु की शुद्धता का निर्धारण किसकी सहायता से करते हैं? तो आर्किमिडीज के सिद्धांत से करते हैं। वॉशिंग मशीन किस सिद्धांत पर काम करती है? तो अपकेंद्रण के सिद्धांत पर काम करती है। न्यूटन सेकंड किसका मात्रक है? तो मोमेंटम का मात्रक है।
गुरुत्वीय त्वरण का मान कितना होता है? तो पृथ्वी पर स्थान के अक्षांश पर निर्भर करता है। लोहे की सुई पानी की सतह पर किस कारण से तैरती है? तो पृष्ठ तनाव के कारण से तैरती है। प्रकाश वर्ष किसके मापन की इकाई है? तो दूरी की। प्लांक नियतांक की इकाई क्या है? तो जूल सेकंड है। सितारों की दूरी किससे मापते हैं? तो प्रकाश वर्ष से मापते हैं। किस स्थान पर गुरुत्वाकर्षण बल सबसे अधिक है? तो अंटार्कटिका के कैंप में। दो धातुओं के बीच घर्षण का क्या कारण है? तो उनके पृष्ठ तनाव पर, उनके पृष्ठों में अनियमितता जो है उनके बीच घर्षण का कारण है। मोथरे चाकू से चीज़ों को काटना क्यों मुश्किल है? क्योंकि किसी दिए गए बल के लिए दाब को मोथरा चाकू कम कर देता है, इसीलिए। गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम किसने दिया? तो न्यूटन ने दिया। वॉशिंग मशीन किस सिद्धांत पर काम करती है? तो सेंट्रीफ्यूगेशन पर काम करती है। कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं? तो शक्ति कहते हैं। तूफान से घरों के छतों को उड़ना बर्नौलिस का सिद्धांत के ऊपर आधारित है। वर्षा की बूंद का आकार किसके कारण गोलाकार होता है? तो सरफेस टेंशन के कारण। बैरोमीटर से क्या मापते हैं? तो वायुमंडल में दबाव मापते हैं। विद्युत प्रवाह की इकाई क्या है? तो एम्पियर है। कोई व्यक्ति बर्फ की सतह पर चलने में कैसे समर्थ है? तो उसे रोलर स्केट्स का इस्तेमाल करना चाहिए। पृष्ठ तनाव की इकाई क्या है? तो न्यूटन प्रति मीटर है। कार्य की इकाई क्या है? तो कार्य की इकाई जूल है। डेसिबल इकाई का प्रयोग किसे मापने के लिए करते हैं? तो ध्वनि को मापने के लिए। किसी धातु, किसी वस्तु का भार सबसे कम कहाँ पर होगा? तो पृथ्वी के केंद्र पर होगा। हर्ट्ज क्या मापने की यूनिट है? तो तरंगों की आवृत्ति मापने की यूनिट है। लिफ्ट में मनुष्य का भार कब कम होगा? तो जब लिफ्ट तेजी से नीचे आ रही हो तब कम होगा। प्रकाश वर्ष मात्रक किसका है? तो दूरी का है। रॉकेट किस सिद्धांत पर काम करता है? तो संवेग रूपांतरण के सिद्धांत पर। प्रतिदीप्ति का मात्रक क्या है? तो कैंडला है। वायु की क्षैतिज गति से होने वाले ऊष्मा के अंतरण को क्या कहते हैं? तो इसे हम चालन कहते हैं। सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी पर कैसे पहुंचती है? तो विकिरण के द्वारा पहुंचती है। भूमंडलीय तापन का कारण क्या है? तो पेड़ों का काटना भूमंडलीय तापन का कारण है। ताजे पानी का हिमांक बिंदु क्या है? तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है। केल्विन मान से मानव शरीर का सामान्य तापक्रम तो 310 केल्विन है। रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का काम क्या है? तो एक समान तापमान को बनाए रखना। शीतकाल में कपड़ों को गर्म क्यों रखा जाए, कपड़े गर्म क्यों रखते हैं? तो शरीर की ऊष्मा को बाहर जाने से रोकते हैं, इसीलिए ऊनी कपड़े गर्म रखते हैं हमें। बॉल पेन किस सिद्धांत पर काम करता है? तो गुरुत्वीय बल के सिद्धांत पर। आपेक्षिक आर्द्रता को किस रूप में व्यक्त किया जाता है? तो प्रतिशत के रूप में। किस तापमान पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? तो माइनस चार डिग्री सेंटीग्रेड पर। आणविक संगठन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेषण क्या कहलाता है? तो संवहन कहलाता है। दो रेलों में मध्य में जोड़ एक दो छोटा सा स्थान क्यों छोड़ा जाता है? ताकि धातु गर्म होने पर जब फैले और ठंडी में संकुचित हो तो रेल की पटरी पर कोई असर ना हो और रेल की पटरी सीधी ही रहे।
अत्यधिक शीत ऋतु में पहाड़ों पर पानी की पाइपलाइनें फट जाती है, कारण क्या है? तो पानी जमने पर फैलता है इसीलिए। विकिरण पायरोमीटर से कितना तापक्रम मापा जा सकता है? तो 500 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर। पानी का त्रिगुणात्मक बिंदु का मान कितना है? तो माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव एक छः डिग्री केल्विन। इंसुलेशन का अर्थ क्या है? तो आने वाले सौर विकिरण को इंसुलेशन कहते हैं। जल का सर्वाधिक घनत्व कितने पर होता है? तो माइनस चार डिग्री सेंटीग्रेड पर, माफ करिएगा चार डिग्री सेंटीग्रेड पर। जल की विशिष्ट ऊष्मा कितनी है? एक है। ठोस से गैस में बदलना क्या कहलाता है? तो डायरेक्ट ठोस से गैस में बदलना ऊर्ध्वपातन कहलाता है। प्रेशर कुकर में खाना जल्दी क्यों पकता है? तो जल का क्वथनांक बढ़ जाता है इसीलिए। प्रेशर कुकर में चावल जल्दी क्यों पकता है? तो पानी का दबाव होने से उच्चतर तापमान पर उबलता है पानी, इसीलिए। बर्फ को बुरादे में पैक क्यों किया जाता है? क्योंकि बुरादा ऊष्मा का कुचालक होता है इसीलिए। ध्वनि किस रूप में यात्रा करती है? तो अनुदैर्ध्य तरंग के रूप में यात्रा करती है। ध्वनि की गति सबसे तेज किसमें होती है? तो कांच में होती है। ध्वनि प्रदूषण की यूनिट क्या है? तो डेसिबल है। ध्वनि तरंग किसके कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न करती है? तो परावर्तन के कारण। डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है? तो ध्वनि से संबंधित है। ध्वनि की उच्चता किस पर निर्भर करती है? तो आयाम पर निर्भर करती है। ध्वनि की चाल सर्वाधिक किसमें होती है? तो वायु की अपेक्षा लोहे में सबसे ज़्यादा चाल ध्वनि की ठोस में होती है। हॉल में ध्वनि की प्रतिध्वनि निरंतर होने का क्या कारण है? तो परावर्तन के कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न होती है। ग्रीन मफलर क्या है? तो ध्वनि प्रदूषण कम करने के लिए सड़कों के किनारे वृक्षारोपण लगाना वो ग्रीन मफलर है। पराध्वनिक चाल मापने की इकाई क्या है? तो मैक संख्या है। आवृत्ति की इकाई क्या है? तो हर्ट्ज है। श्वेत प्रकाश को विभिन्न रंगों में विभाजित करने के लिए जो ऑप्शन यूज किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे विक्षेपण कहते हैं। स्नेल का नियम किससे संबंधित है? तो प्रकाश के अपवर्तन से। आकाश का नीला रंग किसके कारण से होता है? तो प्रकीर्णन के कारण। प्रकाश के अपवर्तन का कौन सा कारण उत्तरदायी है? तो मध्य का आपतन कोण। संक्रमण आयन किसमें प्रकाश को अवशोषित कर लेते हैं? तो दृश्य क्षेत्र में। आकाश में तारे टिमटिमाते क्यों दिखते हैं? तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण। ज्योति तीव्रता का मात्रक क्या है? तो कैंडला है। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो आठ मिनट बीस सेकंड या आठ मिनट सोलह सेकंड लगभग लगभग समय लगता है। लेंस की क्षमता किसमें मापी जाती है? तो लेंस की क्षमता डायोप्टर में मापी जाती है। साबुन के पतले झाग में चमकदार रंगों का बनना किस परिघटना का परिणाम है? तो बहुलित परावर्तन और व्यतिकरण। वाहनों में पीछे देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग करते हैं? तो उत्तल दर्पण का। अस्त होते समय सूर्य लाल दिखाई देता है प्रकीर्णन के कारण। मृग तृष्णा किसका उदाहरण है? तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन का। हीरा चमकदार क्यों दिखाई देता है? तो सामूहिक आंतरिक परावर्तन के कारण। मृग तृष्णा बनने का कारण क्या है? तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन। प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है कैसे? तो तरंग दैर्ध्य के द्वारा। समुद्र में पानी का नीला रंग क्यों होता है? तो जल के अणुओं द्वारा नीचे प्रकाश का प्रकीर्णन करने के कारण। सूर्य की किरणों में कितने रंग होते हैं? तो सात रंग होते हैं। सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार किस लिए मिला? तो प्रकाश के प्रकीर्णन के अध्ययन के लिए।
सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार कब मिला? तो 1930 में मिला था। कैमरे में किस प्रकार का लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग किसमें करते हैं? तो संचार में करते हैं। इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो सात रंग होते हैं। ट्यूबलाइट में कौन सी गैस भरी जाती है? तो दो फिलामेंट, फ्लोरोसेंट पदार्थ और पारा वाष्प भरी जाती है। अप्रभावी तरंग कैसे बनती है? तो विपरीत दिशा में चालित समान आकृति की दो तरंगों से। लाल रंग की तरंग दैर्ध्य से अधिक तरंग दैर्ध्य के प्रकाश को क्या कहते हैं? अवरक्त कहते हैं। जल सतह पर तेल की पतली परत रंगीन क्यों दिखाई देती है? तो व्यतिकरण के कारण। प्रकाशीय फाइबर किस सिद्धांत पर काम करता है? तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर। आकाश किसके कारण नीला दिखाई देता है? तो रेले प्रकीर्णन के कारण। समुद्र की सीपी किस कारण से सुनहरी दिखाई देती है? तो ध्रुवण के कारण। इंद्रधनुष किस कारण बनता है? तो परावर्तन और अपवर्तन के कारण। प्राथमिक रंग कौन कौन से हैं? तो लाल, नीला और हरा प्राथमिक रंग है। तारे का रंग क्या दर्शाता है? तो उसका तापमान दर्शाता है। प्रकाश की अधिकतम गति किस माध्यम में होती है? तो निर्वात में होती है। पेरिस्कोप किस सिद्धांत पर काम करता है? तो परावर्तन और अपवर्तन दोनों पर। उच्चतम तरंगदैर्ध्य रंग किसमें मिलता है? तो लाल रंग में मिलता है। यदि वायुमंडल ना हो तो आकाश का रंग कैसा दिखेगा? तो काला दिखेगा। सितारे का रंग क्या दर्शाता है? तो सितारे का रंग उसका तापमान दर्शाता है। लाल फूल को हरे रंग के प्रकाश में रखने पर कैसा दिखेगा? तो वह हमें काला दिखेगा। पानी में रखी पेंसिल मुड़ी हुई दिखाई देती है, क्यों? तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण। रंगों के समूह को क्या कहा जाता है? तो उसको हम वर्ण पट्टी कहते हैं। राइट आंसर हो जाएगा। अंतरिक्ष यात्री को आकाश किस रंग का दिखाई देता है? तो काले रंग का दिखाई देता है अंतरिक्ष यात्री को आकाश। छाया गठन किसके द्वारा समझाया जा सकता है? तो प्रकाश के सीधे प्रसार के कारण। कोहरे में हमें, कोहरे में हम क्यों नहीं देख पाते हैं? तो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण हम नहीं देख पाते हैं। रमन का प्रभाव किससे संबंधित है? तो रमन प्रभाव प्रकाश से संबंधित है। प्रकाश का वेग अधिकतम किसमें होता है? तो निर्वात में होता है। आंखों में रेटिना किस कार्य, किस तरह काम करती है? तो कैमरे में फिल्म की तरह आंखों में रेटिना काम करती है। रेल इंजन चालक के लिए किस प्रकार की मोटर संस्तुति होती है? तो डीसी श्रेणी की मोटर। इंद्रधनुष में सबसे ऊपरी भाग पर कौन सा रंग होता है? तो लाल रंग का होता है। विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी होती है? तो नाइट्रोजन भरी होती है। फ्यूज तार का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो सर्किट में प्रवाहित होने वाली अधिक विद्युत धारा को रोकने के लिए। गैल्वेनोमीटर किसका पता लगाता है? तो धारा का पता लगाता है। विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव सर्वप्रथम किसने अवलोकित किया? तो ऑस्ट्रेड ने अवलोकित किया। प्रेरकत्व का मात्रक क्या है? तो हेनरी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। मैग्नेटिक फ्लक्स का मात्रक क्या है? तो बेवर यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। चल कुंडली मूविंग कॉइल से क्या मापा जाता है? तो उच्च आवृत्ति एसी को मापा जाता है।
चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है? तो चुंबकीय सुई जो है हमेशा उत्तर दिशा की तरफ संकेत करती है। विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का प्रयोग करते हैं? तो यूरेनियम का प्रयोग करते हैं। टंगस्टन का गलनांक बिंदु कितना होता है? तो 3000 डिग्री सेंटीग्रेड। टेस्ला चुंबकीय क्षेत्र की इकाई क्या है? टेस्ला चुंबकीय किसकी इकाई है? तो टेस्ला चुंबकीय क्षेत्र की इकाई है। विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक क्या है? तो ग्रेफाइट विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक है। किस धातु की चालकता सबसे अधिक होती है? तो चांदी की चालकता सबसे अधिक होती है। विद्युत चुंबक के क्रोड में किसका इस्तेमाल होता है? तो मृदु लोहे का इस्तेमाल होता है। विद्युत उपकरण में अर्थ का प्रयोग किसके लिए? तो सुरक्षा के लिए होता है। बैटरी के प्रचालन का मूल सिद्धांत क्या है? तो विद्युत का अपघट्य का उपस्थित होना। बिजली के बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? तो टंगस्टन का बना होता है। मुक्त रूप से निलंबित चुंबकीय सुई किस दिशा में टिकती है? तो उत्तर दक्षिण दिशा में टिकती है। चुंबकीय कंपास की सुई किस ओर इंगित करती है? तो चुंबकीय उत्तर और चुंबकीय दक्षिण की ओर। विद्युत मात्रा की इकाई क्या है? तो एम्पियर है। विद्युत बल्ब का तंतु किसका बना होता है? तो टंगस्टन का बना होता है। शुष्क सेल में किस तरह की ऊर्जा निहित होती है? तो रासायनिक ऊर्जा रहती है। एम्पियर आवर किसका मात्रक है? तो आवेश की मात्रा का मात्रक है। बिजली के करंट की माप की इकाई क्या है? तो एम्पियर्स है। विद्युत चुंबकीय इंजेक्शन की घटना को क्या कहते हैं? तो किसी कॉइल में विद्युत धारा पैदा करना, चुंबक और कॉइल को आगे पीछे विस्थापित करना। प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में कैसे बदलते हैं? तो डायोड के द्वारा बदलते हैं। विद्युत प्रतिरोध की इकाई क्या है? तो ओम है। विद्युत बल्ब का तंतु टंगस्टन का क्यों बना होता है? तो टंगस्टन का गलनांक उच्च होता है, इसीलिए वह टंगस्टन का बना होता है। विद्युत धारा की मात्रा मापने वाला यंत्र कौन सा है? तो अमीटर है। सीएफएल का पूरा नाम क्या है? तो कॉम्पैक्ट फ्लोरेसेंट लैंप है। गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत क्या है? तो नाभिकीय ऊर्जा। किस किरण की भेदन क्षमता सर्वाधिक है? तो गामा किरण की भेदन क्षमता सर्वाधिक है। नाभिकीय रिएक्टर में ऊर्जा उत्पन्न कैसे होती है? तो नियंत्रित विखंडन के द्वारा उत्पन्न होती है। देहली आवृत्ति क्या है? तो जिसके नीचे प्रकाश विद्युत उत्सर्जन संभव नहीं है वह देहली आवृत्ति है। भारत का पहला परमाणु परीक्षण कब किया गया था? तो 1974 में किया गया था। सूर्य के प्रकाश का कौन सा भाग सौर कुकर को गर्म करता है? तो अवरक्त भाग सौर कुकर को गर्म करता है। सूर्य में ऊर्जा किस प्रक्रिया द्वारा पैदा होती है? तो हाइड्रोजन के संलयन के कारण ऊर्जा उत्पन्न होती है। नाभिकीय रिएक्टर में परमाणु बम में, नाभिकीय रिएक्टर और परमाणु बम में अंतर क्या है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा नाभिकीय रिएक्टर में कोई श्रृंखला अभिक्रिया नहीं होती, जबकि परमाणु बम में होती है। सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम में उत्पन्न होती है? तो सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है नाभिकीय संलयन के माध्यम में। तारे अपनी ऊर्जा कहाँ से प्राप्त करते हैं? तो नाभिकीय संलयन के द्वारा तारे अपनी ऊर्जा प्राप्त करते हैं। एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? तो सौर सेल होते हैं।
लेजर बीम का उपयोग किसमें होता है? तो आंख की चिकित्सा में लेजर बीम का उपयोग करते हैं। परमाणु पाइल का प्रयोग कहाँ होता है? तो नाभिकीय विखंडन के प्रचालन में होता है। भारत में स्थापित पहला परमाणु संयंत्र कौन सा है? तो तारापुर है। डायोड से धारा कितनी दिशाओं में बहती है? तो एक दिशा में बहती है। रडार का प्रयोग किसके लिए करते हैं? तो जहाज, वायुयान आदि को ढूंढने और मार्ग निर्देशित करने के लिए करते हैं। सिल्वा क्या है? तो फ्रांस द्वारा प्रायोजित यूरेनियम संवर्धन की परमाणु लेजर विधि सिल्वा है। विद्युत चुंबकीय तरंगें क्या होती हैं? तो एक्स किरणें होती हैं। सौर ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो नाभिकीय संलयन है। क्रायोजेनिक इंजन का उपयोग कहाँ पर होता है? तो रॉकेट टेक्नोलॉजी में। आइंस्टीन का नोबेल पुरस्कार क्यों दिया गया था? तो प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए दिया गया था। कणों के द्वारा हीट ट्रांसफर की क्रिया को क्या कहते हैं? तो रेडिएशन कहते हैं। ओजोन छिद्र किससे अधिक उप, किसके ऊपर बना है, बन रहा है? तो अंटार्कटिका के ऊपर बन रहा है। ग्रह गति नियम का निरूपण किसने किया? तो जॉनीस केपलर ने किया था। रात्रि को आकाश में कौन सा ग्रह लाल दिखाई देता है? तो मंगल ग्रह लाल दिखाई देता है। सूर्य ग्रहण कब होता है? तो सूर्य और पृथ्वी के बीच जब चंद्रमा आ जाता है। चांद पर उतरने वाला पहला मनुष्य कौन था? तो नील आर्मस्ट्रांग था। इसरो का फुल फॉर्म क्या है? तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है। गैलीलियो गैलीली कौन थे? तो खगोलज्ञ थे। आकाश में सबसे चमकदार तारा कौन सा है? तो साइरस है। किस ग्रह को सूर्य का एक चक्कर लगाने में सबसे अधिक समय लगता है? तो प्लूटो को। सबसे अधिक तेज कक्षीय ग्रह गति वाला ग्रह कौन सा है? तो बृहस्पति है। पृथ्वी की गोलाकार छाया चंद्रमा पर कब पड़ती है? तो चंद्र ग्रहण के समय पड़ती है। तारों का रंग किस पर निर्भर करता है? तो उनके तापमान पर। ब्लैक होल क्या है? तो एक कोलैप्ड स्टार है। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो आठ मिनट सोलह सेकंड बीस सेकंड। ब्लैक होल्स क्या है? तो त्रिविमीय ऐसी जगह जहां का गुरुत्वाकर्षण प्रकाश किरण पुंज को भी बाहर नहीं आने देता है। सूर्य के सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है? तो बुध ग्रह है। ब्लैक होल की जानकारी सर्वप्रथम किसने दी थी? तो एस चंद्रशेखर ने दी थी। मेघनाद साहा किस योगदान के लिए जाने जाते हैं? तो खगोल भौतिकी एस्ट्रोफिजिक्स के लिए। सोलर सिस्टम को किसने खोजा था? तो केपलर ने खोजा था। हे ब्रिज किसे, हे ब्रिज से किसको मापा जाता है? तो इंडक्टेंस को मापा जाता है। सोनार अधिकांशतः प्रयोग में लाया जाता है नौ संचालकों के द्वारा। साहा परमाणु भौतिकी संस्थान कहाँ है? तो कलकत्ता में है। रडार का आविष्कार किसने किया? तो रडार का आविष्कार रॉबर्ट वॉटसन वॉट ने किया। नियॉन लैंप का आविष्कार किसने किया? तो लुईस प्रिंस ने किया है। नैनोमीटर का उपयोग किसके लिए होता है? तो गैसों के दाब के लिए। डायनेमो को हिंदी में क्या कहते हैं? तो मैकेनिकल ऊर्जा का इलेक्ट्रिकल ऊर्जा में रूपांतरण करने वाला उपकरण है डायनेमो। दूरबीन का आविष्कार किसने किया? तो गैलीलियो गैलीली ने किया। सापेक्ष आर्द्रता किससे मापी जाती है? हाइग्रोमीटर से। पायरोमीटर किसे मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? तो उच्च तापमान को। आर्किमिडीज किस देश से थे? तो ग्रीस से थे। लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज किसने की? तो आर्किमिडीज ने की। टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? तो जॉन लॉगी बेयर्ड ने किया था।
राइट ब्रदर्स ने किसका आविष्कार किया? तो विमान का आविष्कार किया। एक्सरे आविष्कार किसने किया? तो रॉन्टजन ने किया। सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? एक्टियोमीटर कहते हैं। भौतिक विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता कौन थे? तो विलियम रॉन्टजन थे। आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार क्यों मिला? तो प्रकाश विद्युत प्रभाव की क्वांटम सिद्धांत से व्याख्या करने के लिए। क्वांटम सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो मैक्स प्लैंक ने किया था। डेसिबल का प्रयोग किसके नापन के लिए होता है? तो ध्वनि की तीव्रता के लिए। दो वस्तुओं के मध्य कोणीय दूरी मापने के लिए कौन से यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो स्पेक्टेंट्स का प्रयोग करते हैं। वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग होता है? तो बैरोमीटर का। मैनोमीटर का उपयोग किसके लिए करते हैं? तो दाब मापने के लिए मैनोमीटर का प्रयोग करते हैं। इलेक्ट्रिक लैंप का आविष्कार किसने किया? तो एडिसन ने इलेक्ट्रिक लैंप का आविष्कार किया। नाविक दिक्सूचक में कितने बिंदु होते हैं? तो बत्तीस बिंदु होते हैं। सौरमंडल की खोज किसने की? तो कॉपरनिकस ने सौरमंडल की खोज की। प्रकाश के वेग को किसने मापा था? तो रोमर ने मापा था। समुद्री गहराई मापने के लिए कौन सा यंत्र यूज करते हैं? तो फैदोमीटर का प्रयोग करते हैं। पनडुब्बी में समुद्र की सतह से ऊपर की चीजें देखने के लिए कौन सा यंत्र प्रयोग होता है? तो पेरिस्कोप प्रयोग होता है। हवा की गति किससे मापी जाती है? तो एनिमोमीटर से मापी जाती है। दो वस्तुओं के बीच की कोणीय दूरी किससे मापते हैं? तो ये हम सेक्सेंट से मापते हैं। रिमोट कंट्रोल का आविष्कार किसने किया? तो निकोला टेस्ला ने। दूर की चीजें किसकी सहायता से देखी जा सकती हैं? तो टेलीस्कोप। परावैगनी किरणों की खोज किसने की? तो जॉन विल्मन ब्रिटन ने की थी। पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, इसकी खोज कॉपरनिकस ने की थी। सापेक्ष आर्द्रता किसने माप, किससे मापते हैं? हाइग्रोमीटर से। तापमान को किससे मापा जाता है? थर्मामीटर से। वायु की आर्द्रता मापने वाला यंत्र क्या है? हाइग्रोमीटर। आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार क्यों मिला? प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए। पायरा हेलियोमीटर किसे मापने के लिए प्रयोग करते हैं? तो पायर हेलियोमीटर सोलर रेडिएशन को। विज्ञान दिवस किस वैज्ञानिक की याद में मनाते हैं? तो सीवी रमन। सुरंग निर्माण में कौन सा रेल इंजन प्रयोग होता है? तो स्टेरेज बैटरी रेल इंजन। रेल की पटरी किस धातु की बनी होती है? तो उच्च गति इस्पात की। रेलगाड़ियों में डायनामो कार, डायनोमैनोमीटर कार का प्रयोग किसके लिए होता है? तो रेलगाड़ियों में डायनेमोमीटर कार का प्रयोग पटरियों की अवस्था रिकॉर्ड करने के लिए। रेल की पटरी में फिश प्लेट का काम क्या है? तो दोनों पटरियों को जोड़े रखना। पहली विज्ञान कांग्रेस जनवरी 1914 में कहाँ आयोजित हुई थी? तो कलकत्ता में। नॉटिकल मील का उपयोग किसने किया? तो नौ संचालन में किया जाता है। तो दोस्तों ये थे आपके 250 साइंस के क्वेश्चंस और इन प्रश्नों को आप पढ़ लीजिएगा क्योंकि साइंस इससे बाहर आपकी नहीं जाएगी। तो कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखें। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।